पहला क्वेश्चन है कि वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में कौन सा कारक है? वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो अपादान कारक है। अपादान कारक है तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। कारक संबंधी वीडियो मिल जाएगा, प्लेलिस्ट बना है, वहां से आप देख सकते हैं। सभी मैं हिंदी का वीडियो आप लोगों को प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, वहां से आप देख सकते हैं। और सिलेबस भी हिंदी का पहले ही खत्म करा चुका हूँ। यहाँ पर देखिए, हिंदी हिंदी वर्णमाला में कितने व्यंजन होते हैं, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप चलिएगा तो इसमें आप देखिएगा हिंदी वर्णमाला में जो हो जाएंगे तैंतीस हो जाएंगे। आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, क्योंकि व्यंजन पूछ रहा है। और ये तैंतीस व्यंजन को भी तीन भागों में बांट दिया जाता है। जैसे आपसे पूछे स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं तो पच्चीस होते हैं, उष्म व्यंजन कितने होते हैं तो चार हो जाएंगे, अंतस्थ व्यंजन भी चार हो जाएंगे। ये तैंतीस व्यंजन को भी अगर बांटा जाता है, ये याद रखिएगा तीन भागों में। तो आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, घड़ों पानी पड़ जाना मुहावरे का सही अर्थ कौन सा है? घड़ों पानी पड़ जाना मुहावरे का सही अर्थ कौन सा है ये आपको बताना है। तो इसका होता है अत्यंत लज्जित होना। क्या हो जाना? अत्यंत लज्जित होना। थ्री के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सी। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, नीचे दिए गए विकल्पों में से कृपण शब्द का विपरार्थक शब्द कौन सा है? कृपण शब्द का विपरार्थक शब्द आपको बताना है, इसमें से कौन हो जाएगा? तो विपरार्थक हो जाएगा कृपण का दाता, ये याद रखिएगा। फोर के आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, कार चलाने से पूर्व सौरभ के पिताजी ने उसे सावधानी बरतने का दिया, क्या दिया? तो यहाँ पर आपको फिल इन the blanks यहाँ पर भरना है। कार चलाने से पूर्व सौरभ के पिताजी ने उसे सावधानी बरतने का क्या दिया? प्रशिक्षण दिया। ठीक, ये याद रखिएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, कृति शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? कृति शब्द का समानार्थी शब्द आपको बताना है, हम इसकी पर्यायवाची आप बोल सकते हैं। तो कृति शब्द का समानार्थी शब्द जो हो जाएगा ये रचना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रचना हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, संयुक्त शब्द का विलोम कौन सा है? संयुक्त शब्द का विलोम शब्द आपको बताना है, इसमें से कौन सा हो जाएगा? तो संयुक्त शब्द का विलोम या विपरार्थक एकाकी हो जाएगा, एकांकी। तो ये सेवन के आंसर क्या हो जाएगा? सी, एकांकी हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ईमानदारी पूर्वक सभी क्वेश्चन को अटेंड करना है आपको, कहीं नहीं इधर उधर झाँक झुक करना है। मान लीजिए आपका परीक्षा ही चल रहा है अभी। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तत्सम तद्भव का भी मैं आपको वीडियो करा चुका हूँ, प्लेलिस्ट भी बन चुका है। तो इसमें तत्सम शब्द कौन सा है ये आपको बताना है। तो तत्सम जो संस्कृत से डायरेक्ट निकल कर आया है तो ये आश्चर्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आश्चर्य जो हो जाएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा? ये तत्सम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, नीचे दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तद्भव भी मैं आपको करा चुका हूँ, ठीक, तत्सम तद्भव। तो तद्भव इसमें से कौन हो जाएगा? सांस। सांस आप बोलते हैं ना, सांस जो हो जाएगा ये आपको तद्भव हो जाएगा, ठीक।
क्वेश्चन नंबर दस देखिए, राजमहल में कौन सा समास है? समास भी करा चुका हूं, उसका भी प्लेलिस्ट बना हुआ है बहुत आसान तरीका से। राजमहल में कौन सा समास है ये आपको बताना है, तो राजमहल में तत्पुरुष समास है। कौन है? तत्पुरुष समास है। देखिए हिंदी का दस क्वेश्चन हो गया, यहां से इंग्लिश के क्वेश्चन स्टार्ट होता है, पांच बेसिक इंग्लिश का क्वेश्चन मिलेगा। काफी लड़के डर जाते हैं इंग्लिश के क्वेश्चन देखकर, इंग्लिश के क्वेश्चन छोड़ना नहीं है क्योंकि निगेटिव नहीं है क्वेश्चन, तो आपको हर सभी क्वेश्चन को अटेंड करना है, ठीक। और यही इसमें भी आप ये टेस्ट लगा रहे हैं, इसमें भी सभी क्वेश्चन आपको अटेंड कर कर ही अपना स्कोर बताना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, choose the word opposite in meaning the given word. तो ये आपको बताना है, कंट्रैक्शन क्या आपको बताना है कि इसका क्या हो जाएगा, अपोजिट मीनिंग क्या होगा, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा एक्सपेंशन, सिकुड़ना होता है, ऐसा फैलना होता है, एक्सपेंशन मीन्स, कंट्रैक्शन मीन्स सिकुड़ना, अपोजिट बताना था यहाँ पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, choose the word which is most nearly same in the meaning as the given word. Deify, आपको इसमें बताना है डेफी का आपको समानार्थक शब्द मीन्स कि पर्वाची भी बोल सकते हैं या साइनोनेम बोल सकते हैं, ये आपको बताना है इसका क्या होगा, तो ये हो जाएगा वर्शिप। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, find the correct spelled word, means की करेक्ट स्पेलिंग इसका किसमें, किसका लिखा हुआ है ये आपको बताना है। तो ये आप देखिएगा करप्ट, करप्ट आप देखिएगा तो करप्ट क्या ही आपको जो है स्पेलिंग सही है। करप्ट देखिए, करप्ट मीन्स होता क्या है, अब आंसर तो आप लगा लीजिएगा सी। करप्ट मीन्स होता है कि धन के बदले कोई गैर कानूनी काम करना या कोई गैर कानूनी काम में संलिप्त रहना। तो करप्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ये सही तरीका से लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, a man who has not been married, एक आदमी है जिसका शादी नहीं आपको हुआ है, यहाँ पर बताना है ये कौन सा हो जाएगा, तो बैचलर, बैचलर आपको यहाँ पर आराम से आप लगा लीजिएगा, इसमें तो कोई बताने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, a great change has come the world since the war, a great change has come the world since the war, ये आपको बताना है कि इसमें कौन सा प्रीपोजिशन होगा, ठीक। तो ये हो जाएगा ओवर, यहाँ पर ओवर डालकर देखिए, a great change has come over the world since the war, पंद्रह के बी हो जाएगा। अब यहाँ से मैथ का क्वेश्चन है, मैं बस मैथ का क्वेश्चन आपको दिखा देता हूँ, कोशिश करना है आपको बनाने के लिए मैथ का क्वेश्चन अपने से, और मैथ के क्वेश्चन कोई भी सॉल्व करने से पहले फार्मूला बेसिस सभी क्वेश्चन आएगा, तो कोशिश कीजिएगा कि क्षेत्रमिति का फार्मूला, एल्जेब्रा का फार्मूला, जो भी फार्मूला हो उसे रट लीजिएगा, क्योंकि फार्मूला बेसिस ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने वाला है। इतना दिन पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये बात एकदम दिमाग में डाल लीजिएगा, फिर जी इस एग्जाम होगा मैं खुद ही आपको बताऊंगा कि देखिए फार्मूला बेसिस कौन कौन आपको क्वेश्चन आया। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लीजिए कि एक नल की पानी की टंकी को एक घंटे में खाली कर सकता है, जबकि दूसरा नल उस तीस मिनट में खाली कर सकता है। ये दोनों नल को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी खाली करने में कितना समय लगेगा। ये तो यही बात हुआ कि एक कोई व्यक्ति पंद्रह दिन में काम करता है, कोई व्यक्ति वही काम आपको तीस दिन में करता है, दोनों मिल जाए तो कितने दिन में काम करेंगे। सेम थ्योरी इस पर भी लगता है नल और टंकी वाला पर, ये ये बोल रहा है एक एक घंटा में काम कर रहा है, ये एक आधा घंटा में, इसकी हाफ में काम कर रहा है, तो दोनों मिल जाए तो कितने घंटे में काम करेंगे, तो दोनों का एलसीएम निकाल कर आपको बनाना होता है, ठीक। तो ये आप बनाइएगा, सोलह का आंसर आपका आराम से निकल कर आ जाएगा यहाँ पर बी।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लीजिए यहाँ से, किस वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के दर से तीन हजार, तीन हजार तीन वर्षों में उनतालीस सौ तिरानवे हो जाएंगे। ये आपको बताना है कि ये चक्रवृद्धि ब्याज, और ये भी फार्मूला अगर याद है तो बना लीजिएगा, कॉन्सेप्ट भी याद है तो बना लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपको तीन हजार दे रहा है और ये हो जा रहा है कितना, तो उनतालीस सौ तिरानवे तीन वर्षों में। तो आप आराम से निकालिएगा, तीन यहाँ पर लिख दीजिए। अगर चक्रवृद्धि ब्याज ऐसे आप निकालना चाहते हैं तो ऐसे भी निकाल सकते हैं कि आप दस परसेंट अगर लगाते हैं हम लोग तो दस परसेंट आपको तीन हज़ार के दस परसेंट कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा, तीन सौ वैसे भी। और अगर तीन साल के जोड़ा जाए तो नौ सौ, तो ऐसे भी निकल कर आ जा रहा है। फिर आप देखिएगा दूसरे साल पर लगता है, तीसरे साल पर भी चक्रवृद्धि ब्याज लगता है। तो ऐसे आप अगर निकाल कर लगाते हैं तो ऐसे भी आपको निकल कर लगाइएगा तो आराम से आप निकल कर आ जाएगा दस परसेंट के दर से आपको चक्रवृद्धि ब्याज। साधारण ब्याज तो आराम से आप निकाल देते हैं, चक्रवृद्धि ब्याज भी निकाल सकते हैं। ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी चलिएगा तो ये क्वेश्चन बन सकता है। तो ध्यानपूर्वक क्वेश्चन बनाना है। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि यदि बारह पेन का क्रय मूल्य आठ पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत। अब इसमें क्या है, ये तो फार्मूला वाला क्वेश्चन है, डायरेक्ट आपको फार्मूला याद होना चाहिए, बैठा दीजिएगा। ये पूछ रहा है बारह पेनों का क्रय मूल्य जो दे रहा है, क्या पूछ रहा है, आठ आपको पेनों का विक्रय मूल्य के बराबर है, तो ये यहाँ पर नीचे आठ हो जाएगा बराबर है तो, और यहाँ पर हंड्रेड कर दीजिए तो यहाँ पर क्या निकल ऊपर चार आ जाएगा, ये नीचे आठ है तो चार दूनी के आठ, और यहाँ से कट जाएगा तो दो बार में ये पचास बार में कट जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, लाभ है पचास परसेंट। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, देखिए जो भी मैं बता रहा हूँ ये मैं, मैं अपने तरीका से बता रहा हूँ, आप लोग अपने तरीका से मैथ बनाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साठ सेंटीमीटर लंबी और चालीस सेंटीमीटर चौड़ी तथा तीस सेंटीमीटर ऊंची बंद पेटी बनाने के लिए कितने वर्ग सेंटीमीटर लकड़ी की जरूरत होगी। अब यहाँ पर ये तो साफ एकदम आपको दिखाई दे रहा है कि फार्मूला रहेगा तभी ये क्वेश्चन बनेगा, क्योंकि ये क्या बोल रहा है कि ये देखिए साठ सेंटीमीटर लंबी दे रहा है, चालीस सेंटीमीटर चौड़ी दे रहा है और तीस सेंटीमीटर ऊंची बंद पेटी बनाने के लिए कितने वर्ग सेमी लकड़ी की जरूरत होगी, ये आपको बताना है, ठीक। तो इसका आपको क्या करना होगा, ये लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दे दिया तो डायरेक्ट आपका घनाभ दे दिया, और घनाभ का क्षेत्रफल क्या होता है, टू इंटू लंबाई गुणे चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणे ऊंचाई प्लस ऊंचाई प्लस ऊंचाई गुणे आपको चौड़ाई, ये ऐसे कर कर आपको क्वेश्चन होता है। मीन्स कि यहाँ पर देखिए मैं इंग्लिश में लिख देता हूँ, L B plus B H, मतलब बी एच यहाँ पर हो गया ब्रेथ और ऊंचाई प्लस यहाँ पर एल एच, मतलब लंबाई और ऊंचाई के गुणा कर दीजिए, बस ये आपको क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है। और यहाँ पर आपको सब दिया हुआ है तो यहाँ पर निकालिएगा ऐसे डालकर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी आंसर निकल कर आ जाएगा। तो मैंने बोला फार्मूला बेसिस वाला ही आपका क्वेश्चन आएगा, क्षेत्रमिति हुआ, अलजेब्रा हुआ, जो भी होगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, यदि किसी यदि किसी कमीज के दस परसेंट लाभ तथा पंद्रह परसेंट लाभ के विक्रय मूल्य में दस परसेंट का अंतर है तो इसका क्रय मूल्य क्या है। कह रहा है कि यदि किसी कमीज के दस परसेंट लाभ तथा पंद्रह परसेंट के लाभ के विक्रय विक्रय मूल्यों में दस परसेंट का दस रुपये का अंतर है, माफ कीजिएगा दस परसेंट नहीं दस रुपये का अंतर है, ये क्या क्वेश्चन पूछ रहा है कि इसका क्रय मूल्य क्या होगा।
अंतर दे रखा है। तो अब मान लीजिए एक्स, कोई क्रय मूल्य एक्स मान लीजिए, उसका पंद्रह परसेंट माइनस दस परसेंट कीजिएगा, अब दस रुपया दे रहा है, तो एक्स का वैल्यू यहाँ पर आराम से निकल कर आ जाएगा दो सौ रुपया। मैंने क्या बोला, क्रय मूल्य मान लीजिए एक्स, एक्स का आपको पंद्रह परसेंट माइनस दस परसेंट कितना दे रहा है, दस रुपया दे रहा है, तो एक्स का वैल्यू निकल कर आ जाएगा यहाँ पर दो सौ। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए यहाँ पर कि पाँच वर्ष पूर्व पिता एवं पुत्र की आयु का योग चालीस वर्ष था, अब उनकी आयु का अनुपात चार अनुपात एक है, तो पिता की वर्तमान आयु क्या है। अब ये क्वेश्चन नहीं बनेगा तो आपसे क्या बनेगा, ठीक। अब उनकी आयु का दे रहा है, अनुपात दे रहा है, तो फोर एक्स मान लीजिए और एक आपको एक्स मान लीजिए, क्योंकि एक अनुपात में दे रहा है, फोर अनुपात एक में दे रहा है अभी। और फिर यहाँ पर क्या, पाँच वर्ष पूर्व पिताजी के आयु कीजिएगा तो आप फोर एक्स माइनस फाइव कर दीजिएगा, और पाँच वर्ष पूर्व आपको बेटा के आयु में इसकी पुत्र के आयु कीजिएगा तो एक्स माइनस फाइव कर दीजिएगा। और अभी आपको क्या करा, आप तो पाँच वर्ष पूर्व के दे रहा है तो यहाँ पर चालीस दे रहा है, तो दोनों को आपको क्या कर देना है, जोड़ देना है। पाँच वर्ष पूर्व क्या हो जाएगा, फोर एक्स, यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस, माफ माफ कीजिएगा यहाँ पर माइनस ना होगा, पाँच वर्ष पूर्व तो फोर एक्स, एक minute, four x minus five plus यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक बात ध्यान में रखिएगा क्योंकि यहाँ पर हो जाएगा एक्स, क्योंकि ये अनुपात वन में है, माइनस फाइव ये प्लस में है दोनों बराबर, यहाँ पर कितना दे रहा है, चालीस दे रहा है। तो अब यहाँ पर एक्स का वैल्यू निकाल लीजिए, एक्स का वैल्यू दस वर्ष आ जाएगा, तो आराम से यहाँ पर क्या हो जाएगा दस, अब वहाँ पर पिता की आयु क्या दे रहा है फोर एक्स, तो दस फोर हो जाएगा, तो यहाँ पर चालीस निकल कर आ जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर आंसर निकल कर आ जाएगा आपका डी, पिता की आयु वर्तमान पूछ रहा था। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, यदि त्रिभुज एबीसी की तीन भुजाएँ सेमी है तो उसकी परिवृत्त की त्रिज्या कितनी होगी। परिवृत्त की आपको त्रिज्या बताना है कितना होगा, उसका दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको पेरीमीटर निकाल लीजिएगा, आप पेरीमीटर त्रिभुज का, जैसे हीरो फार्मूला वाला लगाकर आप निकालते हैं वैसे ही आपको निकालना होगा। और आपको परिवृत्त की त्रिज्या निकालने के लिए त्रिभुज एबीसी का आपको देखिएगा, एबीसी लिखिएगा, मतलब कि और बटा में चार इंटू त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको लिख देना होगा। तो ये फार्मूला बेसिस है, अगर पढ़े होंगे तो आराम से ये क्वेश्चन लगाएंगे। इसका हो जाएगा पैंसठ बटा में आठ, बी निकल कर आ जाएगा। देखिए मैथ क्वेश्चन बनाइए, छोड़कर भागिए मत, छोड़कर भागिए बा भागिएगा तो एग्जाम हॉल में दिक्कत हो जाएगा, वहाँ भी छोड़कर आपको भागना पड़ेगा। अब ऐसे क्वेश्चन को आपको छोड़कर भागिएगा तो समझिए कि बेइज्जती करवा रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को आपको बनाना होगा। तो दो सौ सोलह इधर चल जाएगा, माइनस इक्यानवे हो जाएगा तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा, और बटा में यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो सौ के सोलह के दो सौ दो सौ सोलह हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए क्यूब वाला रूट दिया है, यहाँ पर देखिए ये दिया है, तो ये यहाँ पर थ्री है, तो यहाँ पर यहाँ से पाँच निकल कर आ जाएगा, यहाँ से छः निकल कर आ जाएगा, पाँच बटा में छः आराम से निकल कर आएगा। कितना आसान क्वेश्चन था। तो यहाँ पर पाँच बटा में छः सी आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, वो छोटी सी छोटी संख्या क्या है जिसे आठ नौ बारह तथा पंद्रह से से किसी से भाग देने पर सदा एक शेष रहे। तो अब बोल रहा है कि सदा एक शेष रहे, तो सबसे बढ़िया है कि सबका एलसीएम निकाल दो, इसका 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 इसके एलसीएम निकाल दो, तो एलसीएम इसका आ जाएगा तीन सौ साठ और प्लस एक कर दो, क्योंकि एक शेष हमेशा रह जा रहा है तो तीन सौ इकसठ आ जाएगा। कितना आसान क्वेश्चन था, बस आपको बनाने का तरीका आना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, यदि किसी गोले के पृष्ठ का क्षेत्रफल 144 पाई वर्ग सेमी है तो इस गोले का आयतन कितना होगा? तो गोले का आपको क्षेत्रफल वाला आपको फॉर्मूला मैंने बोला ना कि आपके एग्जाम में भी जाइएगा तो बस फार्मूला वाला बेस और हूबहू ऐसा ही प्रश्न पत्र आने वाला है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। आप लोग बोलिएगा तो और भी सेट मैं ऐसे करा दूंगा। देखिए, यदि किसी गोले के पृष्ठ का क्षेत्रफल 144 पाई वर्ग सेमी है तो इस गोले का आयतन कितना होगा ये आपको बताना है, ठीक। तो आपको गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होता है, फोर, यहाँ पर देखिए क्या होता है फार्मूला मैं बता देता हूँ, अभी याद है कि नहीं, फोर पाई आर स्क्वायर होता है और यहाँ पर दिया है एक सौ चौवालीस पाई, यहाँ से डायरेक्ट यहाँ से फोर पाई से ये एक कट जाएगा एक सौ चौवालीस पाई और यहाँ पर आर का वैल्यू निकल कर आ जाएगा, तो आर का वैल्यू निकल कर छः यहाँ से आ जाएगा, बनाइएगा छः आ जाएगा और आयतन होता है कितना, four by three into pi r cube, तो यहाँ पर आर डालकर अपन निकाल लीजिएगा आयतन, तो आयतन कितना निकल कर आ जाएगा यहाँ पर दो सौ अट्ठाईस पाई। क्वेश्चन नंबर छब्बीस से लेकर क्वेश्चन नंबर तीस तक मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठा लिया हूँ। ये कैसे टेंथ आधारित क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में कौन सी नदी का उद्गम अमरकंटक से होता है? तो इसमें से कौन सी नदी है जिसका उद्गम अमरकंटक से होता है? ये आपके पहले एक्साइज कांस्टेबल की एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो ये हो जाएगा नर्मदा नदी। और नर्मदा नदी आपको रिफ्ट वैली से होकर भी बहती है। नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, ये सब पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है रिफ्ट वैली से होकर और जाकर अरब सागर में अपना पानी गिराती है, ठीक। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी जो है ये गोदावरी है और भारत की सबसे लंबी नदी जो है ये गंगा है। नागा अर्जुन सागर बांध जो परियोजना है ये कृष्णा नदी पर है, ये भी ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, नाथुला पास राज्य में स्थित है। जो नाथुला पास है ये किस राज्य में स्थित है? ये सिक्किम राज्य में स्थित है। सिक्किम जो है ये जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है भारत का, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, चार मीनार स्थित है। चार मीनार कहाँ पर स्थित है? तो हैदराबाद सिकंदराबाद, जुड़वा शहर बोला जाता है, तो हैदराबाद में कहाँ जो है ये आपको चार मीनार स्थित है। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, डल झील, जल, डल जो झील झील है ये स्थित है, तो डल झील जो है ये श्रीनगर में स्थित है। कहाँ है? श्रीनगर में। और तीस क्वेश्चन देख लीजिए, किस शहर को गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है? किस शहर को गुलाबी शहर के नाम से जाना जाता है? पिंक सिटी बोला जाता है, तो जयपुर के जाना जाता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तीस के आंसर भी हो जाएगा। इकतीस है, सिंधु घाटी लिपि की सूचना का स्रोत ज्ञात होती है। देखिए सिंधु घाटी लिपि अभी तक पढ़ा नहीं गया है, इसकी जो आपको लिपि है चित्रात्मक लिपि बताई जाती है और ये मुहरों से मिली है, मुहरों से, ठीक। और मुहर जो है ये सेलखड़ी के बने होते थे, ये ध्यान में रखिएगा। ऐसा ही क्वेश्चन आपके अभी एग्जाम में पूछा जाएगा, ध्यानपूर्वक क्वेश्चन देखिए भी हो जाएगा। अब ये याद रखिएगा सिंधु घाटी के एक डॉकयार्ड में इसकी बंदरगाह भी याद रखिएगा, लोथल है, जो बार बार क्वेश्चन वहाँ से पूछा जाता है। लोथल भोगवा नदी के किनारे है और लोथल गुजरात में स्थित है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, कौटिल्य का संबंध निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय से था? तो कौटिल्य का संबंध तक्षशिला विश्वविद्यालय था। कौटिल्य को ही चाणक्य बोला जाता है, विष्णुगुप्त भी बोला जाता है। इनके द्वारा एक बुक भी है, अर्थशास्त्र बुक लिखा गया है, जो कि प्रशासन और राजनीतिक पर आधारित है। कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री भी थे। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखिए, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्यु दंड दिया था? किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्यु दंड दिया था? तो ये आपको पच यहाँ पर हो जाएंगे गुरु अर्जुन देव को, ठीक। तो तैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? आंसर हो जाएगा डी। और जो गुरु गोविंद सिंह थे ये दसवें गुरु थे, इनके बाद जो आपको गुरु फाइनल रूप से घोषित कर दिया गया था वो गुरु गोविंद जो आपको गुरु ग्रंथ साहब था उसको आपको गुरु लोग मानने लगे थे, ठीक। तैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, निम्न में से किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा? मुगल काल का ऐतिहासिक विवरण किसके द्वारा लिखा गया है ये आपको बताना है, तो गुलबदन बेगम द्वारा लिखा गया है, ठीक, गुलबदन बेगम द्वारा लिखा गया है हुमायूं नामा। तो चौंतीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा। रजिया सुल्तान जो आप देखिएगा कि सल्तनत काल के अंतर्गत जो पहली महिला शासक या ये भी पूछ सकता है कि प्रथम पहली मुस्लिम महिला शासक कौन थी, तो रजिया सुल्तान थी, ठीक। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखिए, सती प्रथा का निषेध किया गया। अब देखिए सती प्रथा का निषेध का डेट भी पूछ सकता है, ये किसके शासनकाल में किया गया, किसका सहयोग आया, तो ये अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का आपको खत्म किया गया था। ये लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे उस समय गवर्नर जनरल, और ये याद रखिएगा उस समय सहयोग किसका मिला था, तो राजा राम मोहन राय का सहयोग मिला था। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया था, अकबर द्वितीय ने दिया था। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, पूना पैक्ट किसके किसके मध्य हुआ? पूना पैक्ट जो हुआ था ये किसके किसके मध्य में हुआ था, आप देखिएगा तो गोलमेज गोलमेज सम्मेलन विफल होने के बाद जो मैकडोनल्ड जो सांप्रदायिकता अवार्ड आया था उसके बाद आप देखिएगा ये पूना पैक्ट हुआ किसके किसके बीच में, तो यरवदा जेल में महात्मा गांधी और ये आपको किसके बीच में, अंबेडकर जी के बीच में हुआ। मदन मोहन मालवीय की महत्वपूर्ण भूमिका था ये पैक्ट कराने में। छत्तीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर डी हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिए, उच्चतम न्यायालय में भारत की प्रथम महिला न्यायाधीश बनी। उच्चतम न्यायालय यहाँ दे रहा है, ध्यान से देखिएगा, उच्चतम न्यायालय में भारत की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन बनी थी, तो ये थी आपको एम फातिमा बेबी, ठीक। सैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखिए, किस विधेयक के धन विधेयक होने का निर्णय कौन करता है, किसी विधेयक को धन विधेयक है कि नहीं इसका निर्णय कौन करता है ये आपको बताना है। तो ये निर्णय करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष। कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, वित्त विधेयक है कि नहीं, ये आपको लोकसभा के जो अध्यक्ष है वही करते हैं। धन विधेयक के मामले में राज्यसभा को मात्र चौदह दिन का दिया गया है कि चौदह दिन में ये आपको इसको रेटिफाई कर सकता है या चौदह दिन के अंदर ये अपना जो भी है सुझाव दे सकता है, लेकिन लोकसभा के ऊपर है कि सुझाव मानेगा भी और नहीं भी मान सकता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस देखिए, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों के प्रावधान की संस्तुति निम्नलिखित में से किसने की थी? देखिए हमारे मूल संविधान में मूल कर्तव्य का प्रावधान नहीं था, यह बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जोड़ा गया था और ये अभी संविधान के भाग जो है चार ए में है, भाग जो है चार ए में है। और ये याद रखिएगा ये भी कि ये जो आर्टिकल है इक्यावन के ए में है। अभी ग्यारह मूल कर्तव्य है और ये किस किस आपको सिफारिश हुआ था, ये आपको स्वर्ण समिति ने सिफारिश किया था और ये यूएसएसआर के संविधान से लिया गया था। यूएसएसआर अब ये रसिया हो चुका है, नाइनटीन नाइनटी वन में आपको विघटन हो गया है यूएसएसआर का। तो उनतालीस के आंसर आप डी लगा लीजिएगा। क्वेश्चन आप चालीस देखिए, किस राज्य में सबसे पहले पंचायती राज प्रारंभ हुआ? देखिए पंचायती राज जो है ये आर्टिकल चालीस में ग्राम पंचायत के बारे में दिया है डीपीएसपी में, लेकिन पंचायती राज आप देखिएगा कि बलवंत राय मेहता समिति आपको बनाते हैं जवाहरलाल नेहरू और उन्होंने ही सिफारिश किया था। तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर से शुरुआत होता है पंचायती राज, तो यहाँ पर हो जाएगा राजस्थान, ठीक। पंचायती राज दिवस जो है चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है और पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा जो मिला था ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा मिला था, ठीक। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए, सुंदरवन डेल्टा बनाती है, सुंदरवन डेल्टा कौन कौन नदी बनाती है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है सुंदरवन डेल्टा, ठीक। और यहाँ पर मैंग्रोव वन पाए जाते हैं, तो सुंदरवन डेल्टा जो है ये गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी बनाती है, यहाँ पर आंसर हो जाएगा गंगा, ठीक।
क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए, निम्नलिखित में से किसे उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करने का अधिकार प्राप्त है? उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करने का अधिकार किसे प्राप्त है, ये आपको ध्यान से देखकर क्वेश्चन लगाना। और एक बार जब आप लगा लेते हैं तो उसको एक ही बार में छोड़ देना है, क्योंकि वहाँ ओएमआर सीट रंगना है तो वहाँ पर एक बार ओएमआर सीट अगर रंग लेते हैं तो उसको छोड़ देना है, ये नहीं कि उसको बार बार बदलना है, नहीं। यहाँ पर बताइए कि इस उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान कौन कौन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, तो उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान जो कर सकते हैं ये लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य कर सकते हैं। यही देखिएगा कि उपराष्ट्रपति की जगह पर अगर राष्ट्रपति देता तो राष्ट्रपति में आपको लोकसभा और राज्यसभा और राज्य के विधानसभा, यहाँ पर देखिए लोकसभा, राज्यसभा और राज्य के विधानसभा के सभी निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। लेकिन जो उपराष्ट्रपति के चुनाव है जो कि आपको लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य भाग लेते हैं, तो यही अंतर होता है। बयालीस का आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा। उपराष्ट्रपति के बारे में पूछ रहा था। क्वेश्चन नंबर तिरालीस देखिए, कोई भी व्यक्ति लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है यदि उसकी आयु हो, तो कोई भी व्यक्ति आपको न्यूनतम आयु इसका होना चाहिए कितना, तो पच्चीस वर्ष। लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है। न्यूनतम आयु अगर तीस वर्ष होता है तो राज्यसभा का चुनाव और राज्य की विधानसभा का चुनाव लड़ सकता है। वैसे ही आपको पच्चीस वर्ष होता है तो लोकसभा और राज्य के माफ कीजिएगा यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, थोड़ा मैंने आपको गलत बोल दिया। लोकसभा के लिए पच्चीस साल होना चाहिए और राज्य के विधानसभा के लिए भी पच्चीस साल न्यूनतम आयु होना चाहिए चुनाव लड़ने के लिए। राज्यसभा और राज्य के विधान परिषद के लिए कितना होना चाहिए, तीस तीस वर्ष होना चाहिए। ठीक, जहाँ पर विधान परिषद है, छह राज्यों में विधान परिषद है अभी कौन कौन, तो बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, कर्नाटक हो गया, महाराष्ट्र हो गया, तेलंगाना हुआ, आंध्र प्रदेश हो गया। ठीक, और फिर याद रखिएगा राष्ट्रपति बनने के लिए पैंतीस वर्ष चाहिए मिनिमम आयु, उपराष्ट्रपति बनने के लिए पैंतीस वर्ष मिनिमम आयु चाहिए, राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु आपको कितना चाहिए, पैंतीस वर्ष, मुखिया बनने के लिए कितना चाहिए, इक्कीस वर्ष चाहिए, वोट डालने के लिए कितना न्यूनतम आयु चाहिए, अठारह वर्ष चाहिए। ठीक, क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का घटक नहीं है। इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा एक राज्य का घटक नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, अब बताइए इसमें से क्या हो जाएगा, जनसंख्या, भूमि, सरकार है, सेना नहीं है। ठीक, चौवालीस के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा का अध्यक्ष कितनी अवधि के लिए चुना जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष जो है ये कितनी अवधि के लिए, तो ये आपको बताना है, तो ये एक वर्ष के लिए चुने जाते हैं, एक वर्ष का साल आप देखिएगा। तो ये पैंतालीस के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ए हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छियालीस, यह किसने कहा कि मानव प्राकृतिक रूप से एक राजनीतिक प्रणाली है, प्राणी है, मानव प्राकृतिक रूप से एक राजनीतिक प्राणी है, ये किसने कहा था, तो अरिस्टोटल ने कहा था, इसकी अरस्तु ने कहा था। ठीक, तो ये छियालीस का आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, भारत के संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं। मूल संविधान में आठ ही अनुसूची था, मात्र आठ अनुसूची, लेकिन अभी भारतीय संविधान में बारह अनुसूची है, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, सैंतालीस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखिए, देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था। देश के बांधों या देश के परियोजना जो है नदी घाटी परियोजना, इसे मंदिर किसके द्वारा कहा गया था, ये आपको बताना है। तो ये हमारे प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा। अड़तालीस के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा।
बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना जो है उससे भी कहा गया था इनके द्वारा, तो वहीं आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर आपको पचास देख लीजिए यहाँ पर कि कौन सी नदी भ्रंश भ्रंश घाटी से होकर बहती है। मैंने आपको ऊपर क्वेश्चन कराया तो भ्रंश घाटी से होकर बहती है और जाकर पश्चिम में गिरती है। बहुत भी क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन है। ये आपको यहाँ पर हो जाएगी, ताप्ती नदी हुई हो जाएगी, नर्मदा नदी भी हो जाएगी, ठीक। तो ये याद रखिएगा पचास के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिए, सांगपो किस नदी का उपनाम है? सांगपो जो है ये आपको तिब्बत में बोला जाता है ब्रह्मपुत्र को, ठीक। तो सांगपो ब्रह्मपुत्र की नदी का नाम है, ठीक। इक्यावन के आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए, बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? वन का फैलाव है कितने परसेंट, रफली आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बावन है तो रफली सेवन पॉइंट कुछ परसेंट है, तो सेवन परसेंट आप लगा सकते हैं क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन नंबर आपको तिरपन देखिए, किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार स्थित है? तो किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार स्थित है ये आपको बताना है। और यहाँ पर देखिए खनिज तेल का जो ये देखिए, ये जो ऑप्शन है, ऑप्शन में आपको ये क्वेश्चन थोड़ा अलग था। यहाँ पर देखिए किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार जो है, अगर अकॉर्डिंग तो देखा जाए तो अभी राजस्थान में भी आपको देखिएगा तेल वाला जो है काफ़ी ज़्यादा भंडार है, उसके पहले आपको देखिएगा महाराष्ट्र वाला में भी है, तो आंसर तो यहाँ पर राजस्थान ही हो जाना चाहिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ठीक। अगर ये क्वेश्चन ये रहा था कि किस राज्य से खनिज तेल की शुरुआत किया गया था, सबसे पहले आप देखिएगा तेल वाला कुआं कहाँ लगाया था, तो डिगबोई असम में लगाया गया था, ठीक। तो यहाँ पर आंसर जो होना चाहिए, अभी तेल आपको राजस्थान से भी निकाला जाता है और आपको भंडार की दृष्टि से देखा जाए तो असम में भी स्थित है, लेकिन बहुत नीचे स्थित है, ठीक। तो ये तिरपन का आंसर आपको यहाँ पर ये क्या कर लेना होगा, ये तिरपन का आपको क्वेश्चन को थोड़ा बदल लीजिए। यहाँ पर क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ कि किस राज्य में सबसे पहले तेल के कुआं खोदा गया था या तेल निकाला गया था, ये होना चाहिए, तो इसका आंसर असम हो जाएगा, ठीक। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौवन देखिए, भारत में कोयले का सर्व प्रमुख उत्पादक राज्य है। भारत में कोयला सबसे ज़्यादा जो उत्पादन किया जाता है किस राज्य में किया जाता है, अभी भी डाटा के अकॉर्डिंग आपको मैं बता रहा हूँ, झारखंड में किया जाता है, ठीक, झारखंड। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पचपन है, कोसी नदी घाटी परियोजना का प्रारंभ हुआ। कोसी नदी घाटी परियोजना का जो प्रारंभ हुआ था ये आपको बताना है कब प्रारंभ हुआ। तो कोसी नदी जो है ये बिहार की शोक नदी मानी जाती है, ठीक। और कोसी नदी घाटी की जो परियोजना है इसका प्रारंभ जो हुआ था ये उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, ठीक। तो पचपन के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर डी हो जाएगा। और ये कोसी नदी क्या बोला जाता है, ये आपको बिहार की शोक नदी है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये अपना रास्ता बदलती है, बाढ़ आता है इस क्षेत्र में, जिससे उत्तरी भारत काफ़ी ज़्यादा बाढ़ से प्रभावित होता है। क्वेश्चन नंबर छियालीस छप्पन देखिए, पर प्राकृतिक प्रदेशों को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक है। प्राकृतिक प्रदेश को ये प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारक कौन सा है, तो ये जलवायु है, सबसे महत्वपूर्ण कारक जलवायु है, ठीक। छप्पन के आंसर है जलवायु के अकॉर्डिंग ही वहाँ पर प्राकृतिक भी आपको देखिएगा वो स्वरूप उसका अलग अलग होता है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखिए, विषुवतीय प्रदेश में वर्षा वर्षा कब होती है? जो विषुवतीय प्रदेश है यहाँ पर देखिएगा ये वाला जो विषुवतीय प्रदेश है जो कि जीरो डिग्री अक्षांश जीरो डिग्री देशांतर रेखा के पास है, ये आपको यहाँ पर पूछ रहा है कि वर्षा कब होती है, तो ये सालों भर होती है, इसीलिए यहाँ पर देखिएगा सदाबहार वन पाया जाता है, सालों भर वर्षा होती रहती है, सबसे ज़्यादा गर्मी भी यहीं पड़ता है। क्वेश्चन नंबर अंठावन देखिए, धरातल के किस स्थान पर सर्वप्रथम भूकंप का अनुभव किया जाता है? भूकंप को अनुभव किया जाता है धरातल के किस स्थान पर किया जाता है ये आपको बताना है। ये किया जाता है भूकंप अभिकेंद्र पर सबसे पहले अनुभव, ठीक।
रिएक्टर स्केल पर मापा जाता है भूकंप। क्वेश्चन, भूकंप। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखिए, निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा बल्ब कहा जाता है? प्रकृति का सुरक्षा बल्ब किसे कहा जाता है? तो रिंग ऑफ फायर के करीब देखिए काफ़ी ज़्यादा ज्वालामुखी भी फटता है। ज्वालामुखी को क्या कहा जाता है आपको देखिएगा कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, पृथ्वी का सुरक्षा बल जो है ये ज्वालामुखी को बोला जाता है, ठीक। तो उनसठ के आंसर तो यहाँ पर कायदे से सी हो जाएगा, पृथ्वी का सुरक्षा बल जो है ये आपको कौन हो जाएगा, ज्वालामुखी हो जाएगा। ओजोन जो गैस है या ओजोन जो लेयर है ये समताप मंडल में मिलता है, या परावैगनी जो किरण है उससे हमारी रक्षा करता है, ये भी ध्यान में रखिए। क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? तो वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान जो अक्रिय गैस है ये कौन सी है ये आपको बताना है, तो ये हो जाएंगे आर्गन। आर्गन को हो जाएगा साठ के आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। वायुमंडल में अगर सबसे ज़्यादा गैस पूछे तो वो हो जाएगा अठहत्तर परसेंट के करीब आपको जो हो जाएगा नाइट्रोजन, और इक्कीस परसेंट के करीब आप देखिएगा ऑक्सीजन आ जाता है। अक्रिय गैस में आर्गन सबसे अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिए कि वायु दाब प्राय सर्वाधिक होती है जब वायु होती है। सर्वाधिक वायु दाब कब होगा, जब वायु क्या होती है ये आपको बताना है। तो वायु ठंडी तथा शुष्क होती है तो नीचे की तरफ दबेगा तो वायु दाब काफ़ी ज़्यादा होगा, ठीक। तो इकसठ के आंसर ए हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बासठ देखिए, किस मेघ का शीर्ष गोभी के फूल के समान प्रतीत होता है? किस मेघ का जो शीर्ष होता है गोभी के फूल के समान होता है? तो ये कपासी मेघ का, कौन सा, कपासी मेघ का होता है। तो बासठ के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिए, स्वेज नहर जोड़ती है, स्वेज जो नहर है बनकर कब तैयार हो गया था, तो अठारह सौ उनहत्तर में तैयार हो गया था। ये स्वेज नहर जो है ये किसको किसको जोड़ती है ये आपको बताना है। बहुत आपको क्षेत्र जो है ये आपको एशिया को यूरोप से जल्दी से जोड़ देती है, ये आपको बताना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है, कौन, स्वेज नहर। और यहाँ पर देखिए भूमध्य सागर को और अटलांटिक सागर से जो जोड़ती है जिब्राल्टर जल संधि है, ये भी याद रखिएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौंसठ देखिए, किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? छिपता हुआ महासागर किस महासागर को कहा जाता है? तो आर्कटिक महासागर कहा जा रहा है, क्योंकि आर्कटिक महासागर का बर्फ पिल पिघल रहा है और वो सिकुड़ रहा है, तो इसे ये छिपता हुआ महासागर कहा जाता है। ये आप देखिएगा उत्तरी ध्रुव पर पाया जाता है आर्कटिक महासागर। क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखिए, यहाँ पर देखिए थोड़ा इसे मैं जूम कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है? तो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है ये आपको बताना है। तो ये हो जाएगा प्रशांत महासागर। उत्तरी अमेरिका के महाद्वीप के पश्चिम में प्रशांत महासागर स्थित है। पैंसठ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर प्रशांत महासागर का आकार जो है ये ओ आकार का है। अटलांटिक महासागर का आकार जो है ये आपको देखिएगा इस आकार का है। आर्कटिक जो है महासागर है उसका डब्लू आकार का है और हिंद महासागर का भी आकार का आप देखिएगा आकार मिलता है, ठीक। आगे चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन। रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? रानी लक्ष्मीबाई जो है इनके मूल नाम क्या था? तो मणिकर्णिका था। क्या था? मणिकर्णिका था, ठीक। तो छाछठ के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो था ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन था जो भारत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ था? ये लॉर्ड पामर्स्टन था। कौन था? लॉर्ड पामर्स्टन था। सड़सठ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आप आराम से डी लगा लीजिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखिए, और बिहार से आपको कौन से आपको महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे? तो बिहार के जगदीशपुर से देखिएगा, आरा वाला जगदीशपुर क्षेत्र से कौन से भूमिका निभाए थे, किसके द्वारा? तो ये आपको निभाया गया था जो आपको जगदीशपुर से थे, बाबू वीर कुंवर सिंह थे। देखिए बाबू वीर कुंवर सिंह ने आरा या जगदीशपुर देता है, वहाँ से महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। और उस समय जो है आप देखिएगा अठारह सौ सत्तावन के समय ब्रिटेन की महारानी अगर पूछे, ये भी क्वेश्चन पूछता है, तो उस समय कौन महारानी थी, तो विक्टोरिया विक्टोरिया थे, ठीक। और ये याद रखिएगा कि जन विद्रोह किसने कहा था, तो बेंजामिन डिजराइली ने इसे जन विद्रोह कहा था या राष्ट्रीय विद्रोह कहा था, ठीक। ये सब आपसे क्वेश्चन पूछता है तो आपको आराम से लगा लेना होगा। आगे देखिए यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। कौन था? लॉर्ड कैनिंग था, ठीक। ये याद रखिएगा लॉर्ड कैनिंग ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय भी माना जाता है। और ये याद रखिए क्वेश्चन अगर पूछता है तो आपको आराम से लगा लेना होगा। लॉर्ड डलहौजी के बाद ही आपको आता है लॉर्ड कैनिंग। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर देखिए, असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय जो थे ये लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। कौन थे? लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे, ठीक। तो ये हो जाएगा सिक्सटी नाइन के आंसर डी हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन दसवां क्लास का भी एग्जाम जो हुआ है उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा हुआ है इस बार। और ये देखिए असहयोग आंदोलन की शुरुआत भी कब हुआ था ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ था, ये 1920 में हुआ था। और ये खत्म कब हुआ था? 1922 में हुआ। चोरा चोरी हत्या जो कांड हुआ था, चोरा चोरी कांड, जिसे पुलिस वालों को जला दिया गया था, बाईस पुलिस वालों को थाना में। ये आपको देखिएगा गोरखपुर के चोरा चोरी स्थान पर यूपी में। उसके बाद ही क्षुब्ध होकर महात्मा गांधी ये वापस उन्नीस सौ बाईस में ही ले लेते हैं आंदोलन को, ठीक। पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चोरा चोरी कांड हुआ था। उनसठ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? चेम्सफोर्ड डी हो जाएगा। उनसठ के आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। और ये अगर क्वेश्चन पूछता है तो आपको आराम से ले लेना होगा। ये जो लिया गया था कब लिया गया था पूछ सकता है असहयोग आंदोलन, तो ये ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को लिया गया था। और घटा हुआ था घटना जो पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चोरा चोरी कांड हुआ था। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए, किस समाज सुधारक ने भारत में सती प्रथा को बंद करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का उन्मूलन हुआ था और इसमें महत्वपूर्ण भूमिका राजा राम मोहन राय ने निभाया था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, बी हो जाएगा। समाज सुधारक माने जाते हैं राजा राम मोहन राय को। और ये सती प्रथा में ये पूछ सकता है किस अधिनियम से आपको ये जो सती प्रथा बंद हुआ था, तो अधिनियम सत्रह, अधिनियम सत्रह से बंद हुआ था। ये भी ध्यान में रखिए, क्वेश्चन आपसे पूछता है। मृत्यु जो हुआ था राजा राम मोहन राय का अठारह सौ तैंतीस में हुआ था, ब्रिस्टल में हुआ था, ब्रिटेन ब्रिस्टल में आपको हुआ था। और यहाँ पर लॉर्ड विलियम बेंटिंक के सहयोग से ही ये खत्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखिए, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासन में हुआ था? प्रथम बौद्ध संगीति, चार बौद्ध संगीतियाँ है, बार बार दे देता है किसके किसके समय में। तो प्रथम बौद्ध संगीति जो हुआ था ये किसके शासनकाल में हुआ था? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था। तो ये अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था, राजगिरी में हुआ था, ठीक। वहीं आप देखा जाए इसका अध्यक्ष महाकश्यप को बनाया गया था प्रथम बौद्ध समिति का, ठीक। तो इसके आंसर तो हो जाएगा आपको कौन? डी हो जाएगा। अध्यक्ष बनाया गया था प्रथम बौद्ध समिति के जो आपको राजगिरी में हुआ था महाकश्यप। द्वितीय बौद्ध समिति का जो आयोजन हुआ था कालाशोक के शासनकाल में हुआ था, आपको याद रखिएगा द्वितीय कालाशोक के शासनकाल में हुआ था, ठीक। तृतीय जो हुआ था ये अशोक के शासनकाल में हुआ था। चतुर्थ जो हुआ था ये कनिष्क के शासनकाल में कुंडल ग्राम आपको कुंडल वन कश्मीर में हुआ था। और तृतीय जो हुआ था पाटलिपुत्र में हुआ था। और यहाँ पर देखिएगा काला अशोक के जो शासनकाल में हुआ था, ये पूछता है कि कहाँ पर हुआ था बौद्ध संगीति, तो ये जो काला अशोक के शासनकाल में हुआ था वैशाली में। क्वेश्चन आगे देखिए बहत्तर देखिए, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? जो रामकृष्ण मिशन है इसकी स्थापना किसने की थी? तो इनकी इसी मिशन की स्थापना किया गया था ये स्वामी विवेकानंद द्वारा। और स्वामी विवेकानंद के जन्मतिथि पर ही हम लोग युवा दिवस के रूप में भी मनाते हैं, ये सब भी आपको याद होना चाहिए, ठीक। और रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो किया गया था अठारह सौ संतानवे में। और ये याद रखिएगा जो स्वामी विवेकानंद है इन्होंने आपको भाषण दिया था, ये याद रखिए क्वेश्चन आपसे पूछता है कब दिया था, तो अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में दिया था, जो प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था उसमें भी, ठीक। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, तो ये थे चक्रवर्ती। यहाँ पर देखिए स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय पूछ रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा चक्रवर्ती राजगोपालचारी। यहीं अगर पूछा तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल मात्र देता, स्वतंत्र भारत के प्रथम और भारतीय यहाँ से हटा देता तो लॉर्ड माउंटबेटन होता, ठीक, वो आपको अंतिम था, ठीक, और पहला भी था स्वतंत्र भारत के अंग्रेज गवर्नर जनरल। लेकिन अगर भारतीय पूछ दे अंतिम और शुरुआत दोनों, ये चक्रवर्ती राजगोपालचारी हो जाएंगे, ठीक। तिहत्तर के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखिए, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश किस स्थान पर दिया था? गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश जो दिया था यह किस स्थान पर दिया था ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखिए, साइंस का मैं तीस क्वेश्चन नहीं लिया हूँ, साइंस का क्वेश्चन आपको लिया गया है, अच्छा खासा क्वेश्चन है साइंस का, लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है, अलग अलग सेट में मैं आपको क्वेश्चन कराते रहूंगा, बस क्वेश्चन का लेवल यही रहेगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश किस स्थान पर दिया था? ये सारनाथ में दिया था। ये आपको देखिएगा वाराणसी के निकट स्थित है, जिसे पहले ऋषिपत्तनम के नाम से भी जाना जाता है, इसे धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। बौद्ध महात्मा बुद्ध ने अपना आपको जो ज्ञान की प्राप्ति हुआ था इनको बोध गया में हुआ था, ठीक, ये भी याद रखिएगा। जन्म जो हुआ था ये लुम्बिनी में हुआ था और कुशीनगर में आपको इनकी मृत्यु हुआ था, ठीक। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखिए, किस गुप्त शासक को विक्रमादित्य की उपाधि दी गई है? किस गुप्त शासक को विक्रमादित्य की उपाधि दी गई है ये आपको बताना है, ठीक। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य के उपाधि से आपको नवाजा गया है, ठीक, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन आपसे पूछता है तो विक्रम संवत आपको जो माना जाता है कि इनके द्वारा ही शुरुआत किया गया है, तो यहाँ पर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय। इस पचहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, राज्यसभा के बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? जो राज्यसभा इसके बैठक की अध्यक्षता कौन कौन करता है? तो ये उपराष्ट्रपति करते हैं। उपराष्ट्रपति जो होते हैं ये राज्यसभा के जो अध्यक्षता करते हैं बैठक की, इसकी सभापति होते हैं, ठीक। तो छिहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर देखिए, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश जो होते हैं इनकी शपथ कौन दिलाता है? क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, तो ये राष्ट्रपति ही दिलाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की शपथ जो होता है, मुख्य न्यायाधीश हो या न्यायाधीश, इसकी आपको जो राष्ट्रपति दिलाते हैं। और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश बनने के लिए पैंसठ वर्ष आपको आपको आयु चाहिए, पैंसठ वर्ष तक आपको बन सकते हैं, मतलब कि जो फाइनल है। और ये आपको देखिएगा सब जो सुप्रीम कोर्ट के प्रावधान दिया है आर्टिकल 124 में दिया हुआ है, ये भी ध्यान में रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखिए, निम्नलिखित में से भारत में खरीफ फसल की तरह उगाई जाने वाली फसल कौन है? खरीफ फसल की तरह उगाई जाने वाली फसल कौन है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन है, ठीक, तो यहाँ पर बताना है। तो खरीफ फसल की तरह उगाई जाने वाली फसल जो है ये मूंग है। कौन है? मूंग है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, सी हो जाएगा। रबी फसल चना और मसूर है। अब धान जो है ये खरीफ फसल का उदाहरण है। गेहूँ और दलहन भी रबी फसल का ही मुख्य उदाहरण है, आपको आता है। और नकदी फसल तो आप जानते ही हैं, चाय है, कॉफ़ी है, तंबाकू है, जूट है, ये सब नकदी फसल है, नगद रूप से पैसा मिल जाता है। क्वेश्चन नंबर उनासी देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? मैं इसकी समुद्र तटरेखा के बारे में बात बोल रहा है, किस राज्य की सबसे लंबी समुद्र तटरेखा है? तो ये हो जाएगा गुजरात के। उसके बाद आंध्र प्रदेश का स्थान आता है। तो गुजरात की सबसे लंबी तटरेखा है, ये याद रखिएगा, लगभग सोलह सौ तिरसठ किलोमीटर के करीब यहाँ पर ये पड़ जाता है इसका तटरेखा। तो ये याद रखिएगा, नौ राज्य लगभग है जो बिहार के, माफ़ कीजिएगा, नौ राज्य है भारत के लगभग जो कि समुद्र तट से लगते हैं, जैसे गुजरात हुआ, आंध्र प्रदेश हुआ, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल है। ठीक, विश्व के सबसे लंबा जो तट रेखा वाला राज्य है वो, माफ़ कीजिएगा, देश है, विश्व के सबसे लंबा तट रेखा वाला जो देश है वो कौन सा हो जाएगा? वो आपको कनाडा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी है कि क्षेत्रफल का कौन, क्षेत्रफल में कौन सा राज्य सबसे बड़ा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछ रहा है सबसे बड़ा राज्य, ये हो जाएगा राजस्थान। और जनसंख्या की दृष्टि से अगर पूछता तो वो हो जाता उत्तर प्रदेश। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य हो जाएगा, ये हो जाएगा आपको गोवा। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य हो जाएगा सिक्किम। क्वेश्चन नंबर इक्यासी देखिए, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन की परमाणु संख्याओं का अनुपात है। जल में हाइड्रोजन, जल का फॉर्मूला क्या होता है? यहाँ पर हो जाता है H two O, H two O होता है। और ये पूछ रहा है कि जो इसमें आपको ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन परमाणु की संख्याओं का अनुपात कितना हो जाएगा? तो हाइड्रोजन यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो है एच टू, ऑक्सीजन क्या हो, एक हो, तो यहाँ पर अनुपात कितना हो जाएगा, ये दो अनुपात एक हो जाएगा। आराम से इसे तो आप लगा सकते थे। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ये याद रखिएगा कि भारी जल का फॉर्मूला दूसरा होता है, डी टू ओ होता है। भारी जल का फॉर्मूला क्या होता है, डी टू ओ होता है। और भारी जल की खोज यूरो और बर्सबर्न ने की थी, यह भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन आपसे पूछता है हाइड्रोजन का अलग अलग समस्थानिक है, तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक भी नाम याद रखिएगा। पहला समस्थानिक जो है यह है प्रोटियम, दूसरा जो हो जाएगा ये हो जाएगा ड्यूटेरियम, तीसरा जो हो जाएगा ट्राइट्रियम हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर बयासी, अंगूर, अंगूर का किण्वन करना एक यहाँ पर दे रहा है कि अंगूर का किण्वन करना क्या है, कैसा परिवर्तन है। क्वेश्चन नंबर बयासी है, तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है। अंगूर का किण्वन से ही आप देखिएगा कि आपको मदिरा बनता है, तो ये एक रासायनिक परिवर्तन है। बयासी के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी देखिए, दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? जो दही है इसमें किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दही में आप देखिएगा कौन सा पाया जाता है, तो ये पाया जाता है लैक्टिक अम्ल। कौन सा? लैक्टिक। और लैक्टोमीटर द्वारा दूध की शुद्धता मापी जाती है, तो यहाँ पर लैक्टिक अम्ल हो जाएगा। आपको पूछे कि साइट्रिक अम्ल कहाँ पाया जाता है, साइट्रिक अम्ल संतरा में पाया जाता है। ठीक, ऑक्जेलिक अम्ल अम्ल पूछ सकता है, ऑक्जेलिक अम्ल टमाटर में पाया जाता है। ठीक, आपसे पूछे कि सिरका में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, नींबू में सिट्रिक एसिड पाया जाता है, इमली में टार्टरिक एसिड पाया जाता है। ठीक, ये सब याद रखिए, क्वेश्चन पूछता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति कौन है? विद्युत ऊर्जा को जो है यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है। यहाँ पर देखिए न कि यांत्रिक को विद्युत दे रहा है, यहाँ पर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है। ये कौन सी है? तो ये हो जाएगा आपको मोटर। मोटर जो हो जाएगा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है। डायनेमो जो होता है ये विद्युत ऊर्जा को क्या बदल, डायनेमो जो होता है ये यांत्रिक ऊर्जा को क्या बदलता है? विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। सोलर सेल जो होता है ये सोलर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। सितार जो होता है ये ध्वनि, ये आपको याद रखिएगा, सितार जो होता है यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, या गिटार हुआ, सितार हुआ, ये सब, ठीक। क्वेश्चन नंबर पचासी देखिए, यदि किसी वस्तु का वेग दुगना कर दिया जाए तो, यदि किसी वस्तु का वेग दुगना कर दिया जाए तो ये यहाँ पर संवेग पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ये आपको देखिए, ये आपको पूछ सकता है काइनेटिक एनर्जी पर क्या होगा। तो ये आपको अगर वेग दुगना कर दिया जाता है तो संवेग दुगना हो जाएगा। बात यहाँ पर तो सही है कि अगर वस्तु का दुगना कर दिया जाए तो संवेग भी दुगना हो जाएगा। और यहाँ पर गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है, ये भी बात सही है क्योंकि गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम we square होता है। और जो आपको ये होता है संवेग का वो एम भी होता है, तो भी डबल होगा तो एम भी, भी मतलब कि संवेग तो डबल होगा ही। अब यहाँ पर गतिज ऊर्जा भी अगर भी के यहाँ पर डबल कर रहे हैं तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, इसकी चार गुना हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा इसके आंसर। क्वेश्चन नंबर आपको 86 देख लीजिए, बरसात के बूंदे के गोलाकार होने का कारण है। बर, बरसात के बूंदे जो है ये गोलाकार किसके कारण होती है, तो ये पृष्ठीय तनाव के कारण होती है। और पृष्ठीय तनाव का जो आपको मात्रक होता है न्यूटन प्रति मीटर होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। ये पृष्ठीय तनाव के कारण गोलाकार हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 87 देखिए, ध्वनि का वेग को मानक सबसे कम होता है। ध्वनि का वेग आपको देखिएगा सबसे कम होता है कहाँ पर, तो सबसे पहले ध्वनि तो आपको निर्वात में चलती नहीं है, ध्वनि सबसे ज़्यादा तेज ठोस में, उसके बाद द्रव में, उसके बाद गैस में, तो सबसे कम जो हो जाएगा ये गैस में हो जाएगा, ठीक। तो सी हो जाएगा, ठीक। ध्वनि सबसे तेज ठोस में चलती है, ये भी ध्यान में रखिएगा। और ध्वनि का वेग जो वायु में होता है ये 332.5 मीटर प्रति सेकेंड होता है, ठीक, ये भी याद रखिए, क्वेश्चन पूछता है। माध्यम की जरूरत जरूर होता है ध्वनि के गमन करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 88 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी घटना ध्वनि तरंगों को द्वारा प्रदर्शित नहीं की जाती? ध्वनि तरंग द्वारा नहीं प्रदर्शित की जाती है, यह कौन सी घटना है ये आपको बताना है। तो ध्रुवण, ध्रुवण पोलराइजेशन जो है ये आपको ध्वनि तरंग द्वारा नहीं प्रदर्शित की जाती है, ये ध्यान में रखिएगा। प्रकाश जो है ये ध्रुवण करता है, पोलराइजेशन प्रकाश का होता है, ठीक। तो ये सब क्वेश्चन अगर पूछता है तो आपको लगा लेना होगा, ठीक, सी हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 89 देखिए, माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश गति, अगर माध्यम में तापमान वृद्धि किया जाता है माध्यम में तो उसका आपको क्या होता है, प्रकाश की गति भी क्या होती है, ये आपको बताना है, ठीक। तो माध्यम में तापमान की वृद्धि के साथ ही प्रकाश की गति कैसी होगी ये आपको बताना है। तो देखिए प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जो कि विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में संचारित होता है, और विद्युत चुंबकीय तरंग क्या होता है, अनुप्रस्थ तरंग होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और प्रकाश भी क्या एक प्रकार के अनुप्रस्थ तरंग है, और इसकी आपको प्रकाश जो है कि जो गमन करने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक। तो कितना भी तापमान बढ़ाए वैसे के वैसे ही आपको रहेगा प्रकाश की स्पीड, ठीक, ये याद रखिएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे देखिए, किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, ये नियम है। किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह नियम है। ये आपको बताना है किसका नियम है।
तो किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, ये ओम का नियम है। ओम का नियम आप पढ़े होंगे, ठीक। और ओम जो है ये आपको इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओम के नियम डी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक। और इसका जो मात्रक होता है ओम के, आपको याद रखिए ओम किसका मात्रक होता है, प्रतिरोध का मात्रक होता है, ये भी ध्यान में रखिए, क्वेश्चन आपसे पूछता है तो। इक्यानवे देखिए, नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल डीटीओ का प्रयोग किस रूप में किया जाता है। डीटीओ मैंने आपको ऊपर बताया, भारी जल है डीटीओ, और नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल जो है डीटीओ का मंदक के रूप में और ग्रेफाइट का भी उपयोग मंदक के रूप में किया जाता है, ठीक। न्यूट्रॉन का जो मंदक काम करना है, न्यूट्रॉनों को मंद करने के लिए डीटीओ जिसे भारी जल बोला जाता है, ठीक। ऐसे क्वेश्चन याद रखिएगा। तो ये आपको मंदक के रूप में किया जाता है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बानवे देखिए, सभी अम्ल धातुओं से प्रतिक्रिया कर कौन सी गैस निकालते हैं। सभी अम्ल जो है ये धातु से प्रक्रिया कर कर कौन सी गैस निकालते हैं, तो ये हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। कौन सी, हाइड्रोजन। सभी अम्ल धातु से प्रक्रिया कर कर हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, पूरा यूनिवर्स में अगर देखा जाए सबसे ज़्यादा गैस कौन सी पाई जाती है, तो हाइड्रोजन ही पाया जाता है पूरा यूनिवर्स में। और या आपको तारों में भी सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन ही पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर आपको तिरानवे देखिए, गैस एजेंसी द्वारा सिलेंडरों में भर कर दी जाने वाली कुकिंग गैस है। जो गैस एजेंसी होती है ये सिलेंडर में कौन सी गैस भर कर देती है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरानवे होता है आपको, जिसे आप एलपीजी कहते हैं, तो इसमें ब्यूटन और प्रोपेन होता है। क्या होता है, ब्यूटेन और प्रोपेन होता है, कुकिंग गैस है। तो ये आपको क्या है, ये आपको जो दिया जाता है ये क्या है, तो ये गैस द्रव है। क्या है, एक गैस द्रव है। तो यहाँ पर तिरानवे का आपको आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि देखिए गैस भी होता है लेकिन वो द्रव के रूप में आप देखिएगा, रूप में आपको होता है काफ़ी ज़्यादा। आप देखिए कभी कभी गैस निकलता है तो वो आपको भि-, भिगा भी देता है, ठीक। तो ये आपको बताना है कि इसके आंसर क्या हो जाएगा, तिरानवे के आंसर क्या हो जाएगा, ये गैस द्रव के रूप में होता है, ठीक, जो कुकिंग गैस। और इसमें क्या क्या भरा जाता है, तो ब्यूटन भरा जाता है और यहाँ पर, यहाँ पर प्रोपेन भरा जाता है, ठीक, गैस के रूप में। और इ-, इसे मिथ-, यहाँ पर मिथाइल मार्केप्टन इसलिए मिलाया जाता है क्योंकि जब गंध निकलता है तो वो मिथाइल मार्केप्टन होता है, इससे पता चलता है कि आपको गैस निकल रहा है, ठीक। आगे चलते हैं क्वेश्चन आगे देखिए चौरानवे, निम्नलिखित में से किसमें एंजाइम नहीं होते हैं। एंजाइम नहीं होते हैं आपको बताना है किसमें एंजाइम नहीं होते, तो विषाणु में एंजाइम नहीं होते हैं। किसमें, विषाणु में, जिसे वायरस बोला जाता है, ठीक, इसमें आपको नहीं होते हैं। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछता है तो आराम से। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पंचानवे, रासायनिक प्रयोगशाला में प्रयोग, रासायनिक प्रयोगशाला में उपयोग में लाए जाने वाला लिटमस पत्र किससे प्राप्त किया जाता है। बहुत बीबीआई क्वेश्चन बार बार पूछता है। तो जो लिटमस पत्र प्राप्त किया जाता है ये किससे प्राप्त किया जाता है, तो ये लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। और लाइकेन जो है ये आपको याद रखिएगा कि जो प्रदूषण है उसको भी मापने के लिए जो मापा जाता है, प्रदूषण को भी आपको देखिएगा तो, तो ये याद रखिएगा। पंचानवे के आंसर क्या हो जाएगा, सी। क्वेश्चन नंबर छियानवे देखिए, वायु प्रदूषण में भी लाइकेन आपको काम आता है। क्वेश्चन नंबर छियानवे, निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है, कौन सा कथन असत्य है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, ठीक। तो प्रकाश संश्लेषण में आपको देखिएगा इसके बारे में पढ़ना होगा आपको।
तो प्रकाश संश्लेषण का प्रयोग होता है प्रकाश का, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण में। प्रकाश संश्लेषण में CO2 का उपयोग होता है, ये भी सही है। प्रकाश संश्लेषण में O2 का उपयोग होता है, नहीं O2 तो निकलता है, उपयोग नहीं होता है, CO2 का प्रयोग होता है, तो ये वाला गलत है, सी वाला ऑप्शन आपको गलत है, CO2 बाहर निकलता है, ये आपको सही है डी में, सी वाला आपका ऑप्शन गलत, उपयोग आपको O2 नहीं होता है, CO2 होता है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, छियानवे के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर संतानवे देख लीजिए, मुख से निक, निकली लार किसका पाचन करती है? मुख से निकली लार जो है ये किसका पाचन करती है, ये आपको बताना है। तो ये स्टार्च का पाचन करती है। मुख से निकली लार जो है ये स्टार्च का पा, पाचन करती है, ठीक। लार में टाइलिन मल्टोज एंजाइम पाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। तो संतानवे के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, डिप्थीरिया रोग से कौन सा अंग पर ग्रस्त होता है? जो डिप्थीरिया रोग होता है इससे कौन सा अंग जो है ग्रस्त होता है, ये आपको बताना है। तो डिप्थीरिया रोग से गला अंग ग्रस्त होता है, गला, ठीक। और इससे टीकाकरण भी दिया जाता है, डिप्थीरिया का टीकाकरण होता है ना, जैसे डिप्थीरिया हुआ, प्यूसिस हुआ, टेटनस हुआ, इसके लिए आपको टीका लगाया जाता है, ठीक। अलग अलग सप्ताह में, ये याद रखिए, क्वेश्चन आपसे पूछता है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे देखिए, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता खास होती है? पेट में अगर भोजन को पचाना है तो किसकी आपको खास आवश्यकता होती है? तो पेट में भोजन पचाने के लिए एंजाइम की आवश्यकता खास होती है। किसकी? एंजाइम की आवश्यकता होती है, ठीक। ये क्वेश्चन आपसे पूछता है तो आराम से आपको लगा लेना होगा। क्वेश्चन आज का लास्ट है, यहाँ पर देख लीजिए कि शरीर के थर्मोस्टेट ताप स्थिरांक का काम करने वाली ग्रंथि कौन सी है? इसकी जो आपको थर्मोस्टेट की तरह काम करती है, इसकी ताप स्थिरांक के रूप में काम करती है, ये कौन सी है ये आपको बताना है। तो ये हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस है, ठीक, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन आपसे पूछता है तो ये आपको तापमान बनाए रखने के लिए, तो सौ के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। सौ के आंसर आप आपको आराम से डी लगा लेना होगा, ठीक। तो ये क्वेश्चन अगर पूछता है तो आराम से आपको लगा लेना होगा। जैसे कि रक्तदाब, जल के उपापचय, पसीना, गुस्सा, खुशी आदि, ये सभी आपको हाइपोथैलेमस से ही आपको होता है, ठीक। तो सौ के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। प्यूटरी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि बोला जाता है। थायराइड ग्रंथि जो है थायरॉक्सिन हार्मोन स्रावित करता है। एंड्रिल जो ग्रंथि है ये लड़ो या मतलब कि यहाँ से एंड्रिल जो आपको एंजाइम लेता है, लड़ो उड़ो के नाम से जाना जाता है, एंड्रिल ग्रंथि से निकलता है। क्वेश्चन आगे देखिए, मतलब क्वेश्चन नहीं देखना है, यहाँ पर आपको बताना है कि हंड्रेड क्वेश्चन में से आपने ईमानदारी पूर्वक कितने क्वेश्चन सही किया, क्या आपने अस्सी क्वेश्चन सही किया, ये ईमानदारी पूर्वक आपको बताना है। क्वेश्चन का लेवल इसी के अकॉर्डिंग रहेगा, इसमें कुछ साइंस का क्वेश्चन मैंने कम रखा है। क्या आप चाहते हैं कि ऐसा ही मैं एग्जाम से पहले आपको सेट लगातार करा दूं, तो कितने सेट करा दूं ये आप मुझे बताइए। मैं एग्जाम से पहले आपका बहुत से सेट करा दूंगा, जब भी समय मिलेगा मैं आपको सेट कराते रहूँगा। बस अपना स्कोर आप बताते रहिएगा ईमानदारी पूर्वक। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।